रादे रादे मित्रों स्वागत है आपके अपने चैनल ग्यान विचार में प्यारे मित्रों आप सभी को प्यार भरा नमश्कार जैश्री कृष्णा रादे रादे प्यारे मित्रों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एलोवेरा के प्लांट के बारे मुझी हाँ एलोवेरा के प्लांट को घर में लगाना शुब होता है या आशुब होता है क्योंकि बहुत सारी ऐसे वीडियोज मैंने आपको बताई है जो की जिसमें कि मैंने आपको प्लांट के बारे में बताया है कौन से प्लांट हमारे घर में शुब होते हैं कौन से नहीं लगाने चाहिए कौन से लगाने चाहिए तो इसी तरीके से प्लीस उन वीडियोस को आप जरूर देखें कि कौन सा प्लांट हमारे घर के लिए बहुत ही जादा अच्छा माना जाता है तो प्यारे मित्रों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ ऐलोवेरा प्लांट के बादे में तो आपने मुझे पूचा था की मैम प्लीज बताइए कि ऐलोवेरा प्लांट घर में लगाना अच्छा रहता है या नहीं रहता मेरे घर में बहुत ऐलोवेरा लगा हूआ है क्या मुझे उसे लगाना चाहिए या घर से उखाड के फैंक देना चाहिए जो कि aloe vera का plant होता है वो बहुत आसानी से उगाता है और उसको बहुत ज़्यादा की जरूत नहीं पड़ती है तो ऐसे ही मुझसे बहुत सारे question आपने पूछे हैं कि मैम बहुत सारे aloe vera लगा हुआ है क्या मैं उसे खाड के फैंक दूँ क्या मैं उसे घर में लगा रहना द लिएगा तो देखे जैसा कि मैं आपको बता दू आयुलवेद में aloe vera का बहुत ज़्यादा महत्व बताया गया है अगर हम सही रंग से aloe vera का इस्तमाल करते हैं तो हमारे जीवन की बहुत सारे समस्याओं से हमको छुटकारा मिल जाता है ठीक है आयुलवेदा और science दोनो दोने यह माना है कि aloe vera का इस्तमाल करके हम अनेक प्रकार की समस्याओं से चुटकारा पा सकते हैं लेकिन एक यह सवाल उतता है वास्तो सास्त्र के अनुशार की घर में aloe vera लगाना शुब है या अशुब तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही क्लियर करूँ देख रास्तों में आ रही अर्चनों से भी आपको चुटकारा मिलता है तो इसलिए बिना सोच से समझे आप aloe vera के साथ ऐसा ना करें कि कोई आपको कह दे कि अरे यह तो वेर्थ में लगा हुआ है जी नहीं और सदिय रूप में और पास्तु सास्त्र के अनुशार यह अत्यांत एक ऐशा पौदा है जिसको आप किसी भी दिसा में रख सकती हैं तो वे फिकर रही आप किसी भी दिसा में आलो वेरा को लगा सकती हैं अगर आपको कुछ खास समस्या हैं जैसे आपको नोकरी में दिक्कते आ रही है या आपकी नोकरी नहीं लग रही है तो आप ऐलोवेरा का पौधा पच्चिम दिशाकी उड़ लगा सकती हैं जैसे कि मैंने बताया यदि आपकी नौकरी आप चा रहे हैं बहुत मेहनत कर रहे हैं और लेकिन आपको नौकरी नहीं लग रही है तो आप पच्चिम दिसा में अलोवेरा का पौदा लगा सकती है इससे आपको बहुत ही सरलता से नौकरी मिल जाएगी और अगर आपको एक स् और आपका भगी भी आपके साथ रहेगा और आपको आने जाने में भी कोई भी दिकत नहीं मैसूस होगी ऐसा आपने देखे अन्य को बार सुना होगा कि कुछ लोगों को सूर की किर्णों से समझ्चया होती है वह सूर की रोशनी में नहीं आ सकते हैं उनको एलर्जी हो जाते हैं तो ऐसे कंडिशन में आप अपने सरीर पर एलोवेरा का जैल लगा सकते हैं आप कि तो अच्छा संबंदित सारी जो बीमारिया हैं जो परिशानिया वो एकदम नश्ट हो जाएंगी तो इस तरीके से देखिए अगर आपके दिमाग में आपके मस्टिक्स में यह चल रहा था कि हम क्या ऐलोवेरा लगाएं या नहीं लगाएं तो बिल्कुल आप अप आपके घर में बहुत ज्यादा अलोवेरा लगा हुआ तो आप अपने घर में आस पर पास जो भी पड़ोसी हैं उनको एलोवेरा दें तरी पर भी खाली जगह लग रही है बहां पर एलोवेरा लगाएं क्योंकि यह इसमें बहुत सारे औसी गुड़ होती हैं यह स्वास्त अपने घर तरीके से यह हमारे लिए अच्छा माना जाता है अब आपको मैं बताना चाहते हूं कि एलोवेरा के क्या उपयोग है किन किन चीजों में आप उसको उपयोग में ला सकती हैं एलोवेरा एक गूदेदार और रसीला पोधा है जिसका उपयोग प्राचिन समय से ही आउसदी के रूप में किया जा रहा है आयुरवेद में एलोवेरा को एक दिब्बे आउसदी माना जाता है इसके उपयोग से हमें कई प्रकार की बिमारी उसे चुटकारा मिल जाता है तो इसके उपयोग यदि आपको मालूम है तो आपका बीबी इसको घर से बाहर नहीं तोड़के फैक होगे बल्कि जहां भी आपको यह मिल जाएगा आप तुरंत इसे अपने घर में लगा दोगे ऐलोवेरा के अंदर जेल निकालकर हम अपनी चेहरे पर इसे लगा लेती हैं तो आपका जो चेहरा है चमक उठता है अगर फुंसी हैं दाग दब्बे हैं तो च बहुती ज्यादा आराम देता है और आपके तुचा को निखारता है आयुरवेद में ऐसा भी बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति हर रोज ऐलोवेरा का जूस पीता है तो उसका वजन कम होता है आज के समय में हर व्यक्ति मोटापे से बहुत ज्यादा परिसान है और यद प्रकार की जो बीमार्या उनसे छुटकारा मिल जाएंगा तो खून की भरपाई भी आप एलो वेरा के जूस से कर सकते हैं यदि आप नियमे तौर पर एलो वेरा जूस पीती है इसके इलावा एलो वेरा के जूस को आईयरवेद में एक बहतरीन माउथ-फ्रेशनर माना गय और यह एक मौथ फ्रेशनर के रूप में बहुत ज्यादा है तो आप इसको एज़ा बाउथ फ्रेशनर भी उपयोग में ले सकती हैं या आपके मुह में छाले हुए हैं या कभी-कभी हमारे मुह में माउथ अलसर हो जाती हैं तब या आप अलोवेरा जूस पी सकती हैं अपने मूह में अपलाई कर सकते हैं तो आपके जो माउथ हलसर है वह भी ठीक हो जाते हैं क्योंकि यह बहुत जादा हेल्फुल होता है साथी साथ ऐलोवेरा के जूस सुगर के मरेजिन को डाइविटीज है उनके लिए भी बहुत जदा पैनिफिट करता है आई रुविद में ऐसा माना जाता है कि अगर हम ऐलोवेरा के जूस में आमले के जूस को मिला कर पीती हैं तो हमारा सुगर का जो लेवल वो मैंटेन रहता है बढ़ता नहीं है बलकि उसको कम करने में ऐलोवेरा जूस हमें आरी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है तो आप इस तरीके से एलोवेरा जूस पी सकती है अगर आपको कोई चोट हुई है या एंजुरी लगी हुए तब आप इसको घाव पर लगा लेती है तो यह सरीर में ठंड़क देता है और घाव को ठीक करने में भी हमारी मदद करता है तो देखिए मित्रो बहुत सारे अन फिर उनसे संट चल दाता कि इसन लगाना चाहिए तो बिल्कुल आप लगाए क्योंकि यह बोट दी हमारे खर के लिए भी अच्छा होता है और हमारे हैं नहीं मिटरो यदि वीडियो आपको ची लगी हो तो प्लीज इसको लाइक शेर जरूर करें मैं नेक्स वीडियो मिल्